खासी तेजी। आज भले ही काउंटर करीब एक डेढ़ परसेंट नीचे कारोबार कर रहा हो, लेकिन स्टॉक है खबरों में। खबरों में इसीलिए क्योंकि एक डबल शॉपिंग धमाका दरअसल over the weekend Tata consumer ने की है, जिसमें कंपनी ने दो प्रोमिनेंट ब्रांड्स को दरअसल अक्वायर करने के डिटेल दिए हैं। कुल मिलाकर 7000 करोड़ की टोटल शॉपिंग कंपनी ने की है, तो वहाँ पर कार्ट एकदम भर गई है। अब भरी किससे है? एक है ऑर्गेनिक इंडिया, जिसमें कंपनी 100% हिस्सेदारी खरीद रही है, और दूसरा है Capital Foods, जिसमें कंपनी पहले 75% हिस्सा खरीदेगी और बाकी अगले तीन सालों में 25% तक की खरीदारी यहां पर करते हुए दिखाई देंगे। ध्यान रहे, Capital Foods 5100 करोड़ खर्च हो रहे हैं इस पर्टिकुलर सौदे पर और ऑर्गेनिक इंडिया में 1900 करोड़। अब ये ब्रांड्स एग्जैक्टली क्या लेकर आएंगे, करते क्या हैं, वो आपको बता देते हैं। तो Capital Foods, हम सब जानते हैं इस ब्रांड को, चिंग्स सीक्रेट, जो चाइनीज प्रोडक्ट्स आप घर में बनाते हैं, कंपनी नूडल, सॉसेस, पेस्ट वाले मार्केट में है, और स्मिथ एंड जोन्स की जिंजर गार्लिक पेस्ट तो हम सब अपनी पैंट्री में रखते हैं। तो ये प्रोडक्ट्स है Capital Foods के लिए प्रोमिनेंट। ऑर्गेनिक इंडिया है ये वैसे फैब इंडिया की कंपनी, एफएमबी प्रोडक्ट्स है, बड़े पैमाने पर herbal supplements, organic package foods, organic चाय बनाने के काम में ये कंपनी है। तो इस तरह का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो दरअसल कंपनी का बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। फायदे क्या हैं इस पर्टिकुलर डील से? इस डील से ऑर्गेनिक इंडिया को अक्वायर करने के बाद न्यूट्रिशन कैटेगरी में कंपनी की एंट्री और उसे स्केल करने का मौका मिलेगा। Capital Foods पैंट्री प्लेटफॉर्म है, वहां पर कंपनी की एंट्री और भी मजबूत होती हुई दिखाई देगी। 55% से ज्यादा के मार्जिन इस बिजनेस में आगे कंपनी भरोसा रखती है, कमांड कर सकते हैं, एंड 50% तक के मार्जिन वो पैंट्री सेगमेंट में आते हुए दिखाई देंगे। यही नहीं, ध्यान दीजिएगा, मार्केट साइज बहुत बड़ा है। भारत में अकेला मार्केट साइज करीब 5000 करोड़ का है, लेकिन बाकी का जो market size specially organic products का, ये ग्लोबल मार्केट है 85,000 करोड़ का, और नूडल्स देसी चाइनीज मार्केट 21,400 करोड़ के आसपास का है। अब किस वैल्यूएशन पर यह सौदा हुआ है वो आपके सामने आंकड़े आ जाएंगे। 6.8 टाइम्स पर ऑर्गेनिक इंडिया में का एक्विजिशन और 5.2 टाइम्स पर कैपिटल फूड का एक्विजिशन। इन कंपनियों ने अब तक क्या डिलीवर किया है या फिर एफ वाई ट्वेंटी फोर में क्या एस्टिमेट्स हैं वो आपके सामने हैं। तो एफ वाई ट्वेंटी फोर में Capital Foods की तरफ से 750 से 770 करोड़ तक की आय आ सकती है और रफली 20% प्लस के ये मार्जिन्स कंपनी एंजॉय करेगी। दूसरी तरफ अगर आप ऑर्गेनिक इंडिया देखते हैं तो 360 से 70 करोड़ तक की आय की उम्मीद और मार्जिन्स इनके भी 17 टू 18% रहने के आसार बनते दिखाई दे रहे हैं। कुल मिलाकर एक अच्छा खासा प्रोपोजिशन कंपनी के सामने है।
पूरा हिस्सा Capital Foods में कंपनी खरीदेगी। ऑर्गेनिक फूड्स में दरअसल ऑर्गेनिक इंडिया में 75 परसेंट पहले हिस्सा खरीदा जाएगा और अगला 25 परसेंट का हिस्सा तीन सालों में रहेगा। कंपनी बेसिकली आ, कुछ फंड्स रेज करेगी, कुछ इनके पास कैश रिजर्व्स है इन एक्विजिशंस को फंड करने के लिए, लेकिन 19 तारीख को दरअसल कंपनी की बोर्ड बैठक भी है और वहां पर अतिरिक्त पूंजी जुटाने के लिए भी बातचीत होगी। तो ये है टाटा कंज्यूमर। आज ऊपरी लेवल से हल्की मुनाफा वसूली आ रही है, लेकिन ये बड़ी डील कंपनी ने कर ली है साइन। इस नोट पर लेंगे ब्रेक। ब्रेक के बाद एक एक ट्रेड हमारे जानकार और जोड़ने वाले हैं खिलाड़ी नंबर वन में, उसकी भी बातचीत होगी।